मैं भगवती पांडे, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel study with me. आज हम पढ़ेंगे कक्षा दस हिंदी Sanskrit vinodini का तृतीय पाठ अन्योक्ति विलासः। अन्य धन उक्ति विलासः, यानी कि अन्य माने दूसरों के, उक्ति माने कथन, विलास माने होता है मनोरंजन, यानी कि दूसरों के द्वारा कही गई बातों के द्वारा ज्ञान देना ही अन्योक्ति विलास है। कभी-कभी किसी बात को सीधे कहने की अपेक्षा किसी पशु, पक्षी, जीव, जंतु, पर्वत, मेघ आदि संकेतों के माध्यम से जब कोई बात कही जाती है तो वह अधिक प्रभावी होती है, क्योंकि व्यक्ति इस विषय के साथ एकाकार अनुभव करते हुए उसके चिंतन में प्रवृत्त हो जाता है। संस्कृत काव्य जगत में अन्योक्तियों का विशिष्ट स्थान है, अतः उनसे परिचित कराने के लिए वर्तमान पाठ की योजना की गई है। प्रस्तुत पाठ में प्रथम अन्योक्ति में हंस, द्वितीय में कूप, तृतीय में कोकिल, चतुर्थ में भ्रमर और पंचम में सुवर्ण को माध्यम बनाकर कवि ने अपने मन की बात को सामान्य जनों तक पहुंचाने का प्रयास किया है। देखिए, नीर सीर विवेके हंस आलस्य त्वमेव तनुषे चेत विश्वम विश्व अस्मिन् अधुन्यान्नः कुलव्रतम पालिष्यति कः। नीर क्षीर विवेके, नीर मतलब होता है जल और क्षीर माने होता है दूध, विवेके माने ज्ञान में, हंस आलस्यम त्वमेव तनुषे चेत, हंस आलस्यम माने आलस्य को, त्वमेव माने तुम, तनुषे चेत माने फैलाओगे, विश्वम अस्मिन अधुना अन्यः कुलव्रतम पालिष्यति क। विश्व अस्मिन माने इस संसार में, अस्मिन माने इस, विश्व माने संसार में, अधुना माने अब, अन्य माने दूसरा, कुल व्रतम माने कुल के व्रत का, पालिष्यति माने पालन, क माने कौन करेगा। यानी कि इसका जो भा, भाव यह है कि हे हंस, अगर तुम नीर और क्षीर अर्थात दूध और पानी को अलग करने के ज्ञान में, विवेक मतलब होता है यहाँ पर ज्ञान, अलग करने के ज्ञान में आलस्य, आलस्य तनुषे चेत आलस्य करोगे या आलस्य फैलाओगे तो इस समय, अधुना माने इस समय, अन्य माने दूसरा, विश्व माने संसार में, अस्मिन माने इस तो दूसरा कौन इस संसार में इस समय कुल व्रत का पालन करेगा? क्योंकि माना जाता है कि हंस में यह ज्ञान होता है कि वह एक जगह मिले हुए दूध और पानी को अलग रखने का अलग अलग करने का ज्ञान उसको होता है कि अगर हम एक बर्तन में थोड़े से दूध और थोड़े से पानी को मिलाकर रखते हैं तो ऐसी कहावत है कि हंस उन दोनों को अलग कर सकता है। तो इसके द्वारा व्यक्तियों को यह प्रेरणा दी गई है कि अगर कोई व्यक्ति अपने किसी विशेष कार्य में लगा हुआ है, अगर वह उस कार्य में आलस्य करेगा तो उसका कार्य, उसका उत्तरदायित्व इस संसार में कोई अन्य नहीं निभा सकता है। यह इस अन्योक्ति से शिक्षा मिलती है। दूसरा देखिए, नितराम नीचो अस्मि इति त्वं खेदं कूपः मा कृथा अत्यंत सरस हृदयो यतः परेषां गुणं ग्रहीत असि। नितराम नीचो अस्मि, नितराम माने अत्यधिक, नीचो माने गहरा, अस्मि माने हूँ, इति माने ऐसा, त्वम माने तुम, खेदम माने दुख, कूपम माने कुआँ, माँ माने नहीं, कृथा माने करो। अत्यंत सरस हृदय हो, अत्यंत सरस हृदय वाले, यत माने क्योंकि, परेशान माने दूसरों के, गुणम माने गुणों को, ग्रहिता माने ग्रहण, असी माने हो। कि कुएँ से कहा गया है कि मैं अत्यधिक गहरा हूँ, नीच से तात्पर्य यहाँ गहरा, कि हे कूप तुम इस बात का खेद मत करो, इस बात का दुख मत करो कि मैं अत्यधिक गहरा हूँ, क्योंकि जो अत्यंत सरल हृदय वाले व्यक्ति होते हैं वे ही परेशान माने दूसरों के गुणों को ग्रहण करते हैं। अर्थात कुएँ को यह शिक्षा दी गई है कि तुम अत्यधिक नीच हूँ यह मान करके खेद यानी कि दुख मत मत करो, क्योंकि तुम अत्यधिक सरल हृदय हो। अत्यधिक सरल हृदय व्यक्ति ही इस संसार में दूसरों के गुणों को ग्रहण कर सकते हैं। अगला देखिए, कोकिलः यापय दिवसान तावत् विरसान करील विटपेषु यावत् अलिदलिमालः कोऽपि रसालः समुल समुल्लसति। कि कोकिलः, यहाँ पर जब किसी व्यक्ति में थोड़ी सी निर्धनता आ जाती है या किसी बात की व्यक्ति को कमी हो जाती है तो उस समय व्यक्ति को संदेश कोयल के माध्यम से दिया गया है कि जब कोयल कुछ समय जब पतझड़ का मौसम होता है, उस समय अपने जीवन कांटेदार करील के वृक्षों में बिताती है। उससे धैर्य रखने के लिए कहा गया है, क्योंकि थोड़े दिन में ही आम के पौधों में रसाल में क्या हो जाएगा, वे पल्लवित पुष्पित हो जाएँगे और कोयल फिर से आनंद मनाने लगेगी। देखिए, कोकिला हे कोयल, यापही माने बिताओ, दिवसान माने दिनों को, तावत माने तब तक, विरसान माने बिना रस वाले, करील माने करील एक झाड़ी है, विटपेशु माने वृक्षों में, विटप माने होता है वृक्ष। हे कोयल, तब तक तुम अपने दिनों को इन नीरस या बिना रस वाले करील की के वृक्षों में, करील की झाड़ियों में, करील के पौधों में बिताओ। यावत माने जब तक, अली दली मालह माने अली माने होता है भंवरा, अली दली माल माने भंवरों का समूह, को अपि माने कोई, रसालह माने आम में, समुल्लस्यति माने प्रसन्नता पूर्वक नहीं घूमता है। जब तक कोई भंवरों का समूह आम के पौधे में प्रसन्नता पूर्वक उल्लास नहीं करता है या नहीं घूमता है, अर्थात भंवरों का समूह तब आम के वृक्षों पर जाएगा जब आम में बोर आ जाएँगे, उसमें फल आने वाले होंगे, फल पुष्पित हो रहा होगा, बोर आए होंगे, तभी भंवरों का समूह आम के वृक्ष में जाएगा। अर्थात जब आम के वृक्ष में हरियाली आ जाएगी तब तक कह रहे हैं कि कोयल से तुम बिना रस वाले करील के वृक्षों में अपना जीवन व्यतीत करो। इसके माध्यम से जिस व्यक्ति की कोई संपत्ति या कोई चीज़ कम हो गई है उसको धैर्य रखने की प्रेरणा दी गई है कि जब तक दोबारा वह उस वस्तु की प्राप्त नहीं कर लेता है, अर्थात थोड़े से दुख के दिन व्यक्ति बिताएगा और तुरंत ही उसके पास सुख के दिन आएँगे। यह इस अन्योक्ति के माध्यम से कहा गया है। अगला देखिए, रात्रि गमिष्यति भविष्यति सुप्रभातम भास्वानुदेश्यति हसिष्यति पंकज अलिः इत्थं विचिन्तयति कोशगते दुर्विफे हा हन्त हन्तः नलिनीं गजः उज्जहारः। रात्रि गमिष्यति माने रात्रि जाएगी, भविष्यति सुप्रभातः, भविष्यति माने होगा, सुप्रभात माने सुंदर सवेरा। भास्वानु उदेश्यति यानी कि भास्वा भास्कर कौन, सूर्य उदय होगा। हसिष्यति पंकज अली, पंकज अली माने पंकज माने होता है कमल, कमलों का समूह, हसिष्यति माने खिलेगा, प्रसन्न हो जाएगा या खिलेगा। इत्थम विचिन्त्यति यह सोच करके, कोष गते दुर्वेपे कोष में गया हुआ भंवरा यह सोच रहा है, हा हंत, अरे दुख की बात है, दुख की बात है। नलिनी माने हथिनी ने सॉरी, नलिनी माने कमल की नाल को, गजम माने हाथी ने, उज्जाहार माने तोड़ दिया या उखाड़ दिया कि कोई दुरेफ यानी कि भंवरा किसी दिन आ, कमल के पुष्प के अंदर बंद हो गया और वह वहाँ यह सोच रहा है कि रात्रि समाप्त होगी और प्रभात प्रातःकाल होगा जब सूर्य उगेगा और उस समय यह पंकज अल यानी कि कमलों का समूह खिल जाएगा। कोष में बंद, कमल के पुष्प में बंद भंवरा यह सोच रहा था, लेकिन दुख की बात है, उसी समय किसी हाथी ने, गज ने कमल की नाल को उज्जाहार माने उखाड़ दिया। अगला देखो, न वे ताड़नात् तापनात् वह्नि मध्ये न वे विक्रयात् क्लिश्यमानो अहमस्मि सुवर्णस्य मे मुख्य दुखम तदेकम यतो मा जना गुंजयाम तोलयन्ति। कि सोने का दुख बता रखा है, न वे ताड़नात्, न पीटे जाने से, ताड़न करने से, तापनात् माने गर्म करने से, वन्य मध्य माने आग के बीच में, न वे विक्रयात नहीं बेचे जाने से, क्लिश्यमानो माने दुखी होता हूँ, अहम माने मैं, अस्मि माने हूँ, सुवर्णस्य में सोने का, मुझ सोने का मुख्य दुखम तदेकम, मुख्य दुख यही है, तदेकम माने यही है, यतो माने जब, माँ माने मुझे, जना माने लोग, गुंजया माने गुंजा यानी कि छोटी सी जो नाप है, तोल है, जैसे हम किलो में आधा पाँच सौ ग्राम में या एक किलो में सामान तोलते हैं या सौ ग्राम दो सौ ग्राम में तोलते हैं, तो जो सुनार होता है वो छोटी सी नाप से, एक मोती के दाने जैसा कोई नाप है उनके पास गुंजा, उससे तोलता है। तो जब लोग मुझे गुंजा नामक नाम से तोलते हैं तब मैं क्या होता हूँ, दुखी होता हूँ। तो सोना क्या कह रहा है, न मैं पीटे जाने से दुखी हूँ, नहीं आग के बीच में रख करके गर्म किए जाने से दुखी हूँ, न मैं बेचे जाने से दुखी हूँ। मुझ सोने का तो मुख्य दुख एक ही है कि जब लोग मुझे किससे तोलते हैं, गुंजा से तोलते हैं। अर्थात सोना जो है उतनी परेशानियां सह करके अपने वास्तविक रूप को प्राप्त होता है, लेकिन जब उसको बेचा जाता है उस समय उसको लोग जब गुंजा नामक छोटी सी नाप से तोलते हैं तब उसको दुख होता है।